हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल की इस नए वीडियो में। इस वीडियो में आसान तरीके से फिटिंग pant ki cutting किस तरह से की जाती है देखेंगे। तो चलिए पैंट का नाप देख लेते हैं। लंबाई है उनचालीस इंच, हिप छत्तीस इंच, कमर इकतीस इंच, मोहरी है चौदह इंच, जांघ बाईस इंच और घुटना है पंद्रह इंच। तो सबसे पहले कपड़े को सीधा करने के लिए यहाँ पर एक लाइन करेंगे और लगभग दो सूत नीचे लाइन करेंगे। इसके बाद इंची टेप को जहाँ पर लाइन की है वहाँ से एक इंच ऊपर की तरफ निकालेंगे और यहाँ पर लंबाई का निशान रखेंगे उनचालीस इंच पे, ढाई इंच फोल्डिंग के लिए निशान लगाएंगे। इसके बाद हम घुटने का निशान रखेंगे। तो लंबाई है उनचालीस इंच, उसका हाफ करेंगे तो साढ़े उन्नीस, उसमें हाफ इंच प्लस करके बीस इंच पे घुटने का निशान रखेंगे। इसके बाद इंची टेप को इस तरह से नीचे रखेंगे लाइन के और यहाँ पर हम लटक का निशान रखेंगे। तो हिप का चौथा हिस्सा होगा नौ इंच, उसमें हाफ इंच माइनस कर लेंगे क्योंकि फिटिंग का पैंट है तो हाफ इंच माइनस करके साढ़े आठ इंच रखेंगे लटक। यहाँ पर हाफ इंच पे एक्स्ट्रा निशान लगाएंगे। उसके बाद जांघ का निशान रखेंगे। जांघ का हाफ होगा ग्यारह इंच, तो यहाँ पर हम ग्यारह इंच पे इस तरह से निशान रखेंगे। इसके बाद फ्लाई के लिए डेढ़ इंच पे निशान लगाएंगे। इसके बाद जितना हम फ्लाई पे निशान लगाए हैं, देखिए यहाँ से यहाँ तक, उतना ही यहाँ पर कमर के पास इंची टेप को रखेंगे और हाफ इंच अंदर की तरफ निशान लगाएंगे इस तरह से। इसके बाद इन दोनों निशानों को इस तरह से मिलाते हुए लाइन करेंगे और इसके बाद यहाँ पर हम फ्लाई को हाफ इंच डाउन करेंगे और जांघ वाले लाइन से डेढ़ इंच ऊपर की तरफ एक लाइन करेंगे, ये देखिए इस तरह से। इसके बाद फ्लाई को इस तरह से राउंड कर लेंगे। यहाँ पर हम कमर का निशान रखेंगे। कमर है इकतीस इंच, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं इकतीस। उसका चौथा हिस्सा करेंगे तो पौने आठ इंच और एक इंच दबाव के लिए लेंगे तो पौने नौ इंच। तो यहाँ से हम ये देखिए पौने नौ इंच पे निशान लगाएंगे। इसके बाद पॉकेट के लिए यहाँ पर ढाई इंच लेंगे। ऊपर से नीचे पॉकेट के लिए लेंगे हम पौने सात इंच। इसके बाद कमर से जांघ तक इस तरह से राउंड फंटी से शेप देंगे पैंट को, ये देखिए निशानों को मिलाते हुए पॉकेट को भी इस तरह से शेप देंगे और जहां पर हम हाफ इंच डाउन किए हैं फ्लाई को, उसको भी इस तरह से हम शेप देंगे।
अब देखिए यहाँ पर दो सूत उठाते हुए हम शेप देंगे। इसके बाद जितना हम जांग पे निशान लगाए हैं देखिए उतना ही यहाँ पर इंची टेप को रखेंगे घुटने के पास और सेंटर का निशान लगा लेंगे इस तरह से। ये देखिए इस तरह से भी करेंगे तो सेंटर का निशान वहीं पर आएगा। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर घुटने का निशान लगाएंगे। घुटना है पंद्रह इंच, तो पंद्रह का हाफ करेंगे तो साढ़े सात इंच और साढ़े सात का हाफ करेंगे पौने चार इंच। तो सेंटर से पौने चार इंच इधर लेंगे और पौने चार इंच इधर लेंगे। इसके बाद हम बॉटम का निशान लगाएंगे। ये देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम सेंटर का निशान लगाएंगे इस तरह से। इस तरह से सेंटर का निशान लगाएंगे। बॉटम है यहाँ पर चौदह इंच, तो चौदह का हाफ करेंगे सात इंच और सात का हाफ करेंगे तो साढ़े तीन इंच। तो यहाँ से हम साढ़े तीन इंच इधर लेंगे और साढ़े तीन इंच इधर ले लेंगे। उसके बाद राउंड फंटी लेंगे और तीनों निशानों को मिलाते हुए, ये देखिए बॉटम, घुटना और जांग वाले निशानों को मिलाते हुए इस तरह से हम शेप देंगे। इसके बाद फंटी को पलटी करेंगे और इस साइड भी हम शेप दे देंगे तीनों निशानों को मिलाते हुए। यहाँ पर पॉकेट के पास इस तरह से कट लगाएंगे ताकि जब हम स्टिचिंग करेंगे तो आसानी होगी। फ्लाई के पास भी इस तरह से कट लगाएंगे। इसके बाद हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले उल्टा कर लेंगे इसको। ये देखिए ऊपर साइड को नीचे रखेंगे और नीचे साइड को ऊपर रखेंगे इस तरह से। इसके बाद हम फ्रंट को इसके ऊपर रखेंगे अच्छे से। ये देखिए सेट कर लेंगे यहाँ पर फ्रंट पार्ट को। जांग वाले लाइन को बैक में हम इस तरह से आगे बढ़ाएंगे। हाफ इंच नीचे एक लाइन और करेंगे। घुटने के पास भी हम आगे बढ़ाएंगे लाइन को और बॉटम के पास भी इस तरह से आगे बढ़ाएंगे। बैक में हम जांग के पास ढाई इंच लेंगे। ये देखिए यहाँ से इस तरह से। घुटने के पास दो इंच लेंगे और बॉटम के पास डेढ़ इंच।
इसके बाद राउंड फंटे लेंगे और तीनों निशानों को मिलाते हुए देखिए एक दूसरे से मिलाते हुए यहाँ पर शेप देंगे पैंट को। इसके बाद जांग के पास हम एक इंच लूज टाइट करने के लिए यहाँ पर एक्स्ट्रा ले लेंगे और इसको इस तरह से राउंड करते हुए शेप देंगे जांग से। जहाँ पर हमने फ्लाई को हाफ इंच डाउन किया है तो बैक में हम डेढ़ इंच पे निशान लगाएंगे। इसके बाद बैक में साइड में यहाँ पर हम हाफ इंच पे एक्स्ट्रा निशान रखेंगे, ये देखिए इस तरह से, और इस तरह से हम शेप दे देंगे उसको। इसके बाद कमर का निशान रखेंगे बैक में, तो कमर का चौथा हिस्सा होगा पौने आठ इंच। तो यहाँ पर सबसे पहले दबाव के लिए हाफ इंच लेंगे, उसके बाद कमर का चौथा हिस्सा पौने आठ इंच। तो ये देखिए यहाँ से हम पौने आठ इंच लेंगे, एक इंच डाट के लिए लेंगे, उसके बाद दो इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे। इसके बाद फ्लाई के पास इस तरह से निशान लगाएंगे, ये देखिए यहाँ से, और अंदर की तरफ एक निशान और लगाएंगे, यहाँ से हम एक निशान लगाएंगे। उसके बाद कमर वाले निशान और इस निशान को लाइन करेंगे इस तरह से, और जो एक्स्ट्रा निशान रखे हैं उसको भी इस तरह से लाइन कर लेंगे। अब ऊपर वाले लाइन को इस लाइन से राउंड करेंगे, ये देखिए यहाँ से करेंगे, और हिप वाले लाइन को हम इस तरह से राउंड करेंगे। तो इस तरह से बिना नाप लगाए हिप का निशान आसान तरीके से लगा सकते हैं। दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं या फिर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी आल पे रख ले ताकि आने वाले हमारे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचे।